हिमाचल परदेश के पहले मुख्या मंत्री और हिमाचल निर्माता डॉक्टर यश्वन सिंग परमार की आज 117 वी ज्वयनती है इस मौकी पर शिमला के रिज मैदान पर यश्वन सिंग परमार की पतिमा पर पक्ष और विपक्ष के निताओं ने एक साथ शुर्धा सुमन अर्पित किये और हिमाचल निर्मान में यश्वन सिंग परमार के योगदान को याद किया डाक्टर परमार हिमाचल परदेश के वर्तमान सुरूप के संस्तापक ते आज का हिमाचल बनने में उनका बहुत बड़ा योगदान है आज के हिमाचल के बनने में जो अधारशिला रखी गई वो उनके द्वारा रखी गई उनके द्वारा उस समय के जो अंधोलन हुए उनका नेत्रितिव किया उनोंने और 15 अपरेल 1948 को हिमाचल बन गया यानि 9 महिने में तो उनका बहुत बड़ा योगदान हिमाचल परदेश के बनने में है फिर उसके बाद पंजाब के जो पारीक शेतर हैं उनको हिमाचल परदेश में समलित करने में और उसके बाद पूर्ण राजिया हिमाचल परदेश को 25 जनवर 1970 में मिलने का तो आज का जो वर्तमान सुरूप जो हिमाचल परदेश है वो डाक्टर परमार के अपने योगदान के फाल सुरूप है और आज के इस मौके पर हम दिल से दिल की घराईयों से उनको सुधान जली अरपर करते हैं डॉक्टर यश्वन सिंग परमार जी का एक बहुत बड़ा योगदान हिमाचल वासियों के लिए रहा है हिमाचल को राज्य का दर्जा दिलाने में उनकी बहुत मुहत्तोपून भून का रही है और सबसे बड़ी बात कि जब हिमाचल परदेश मन्ने की संभावने थोड़ी बहुत चल रही थी तो आगे बढ़ करके अगर उसको मूर्त रूप में साकार करने के लिए नेत्रित तो अगर किसी ने किया तो डॉक्टर यश्वन सिंग परमार जी ने किया और आज यह हिमाचल उनका बनाया हिमाचल आगे बढ़ करके पूरे देश में एक एहम स्थान पर है मैं डॉक्टर यश्वन सिंग परमार जी के उस व्योगदान को जो हिमाचल के निर्मान में उनका रहा हिमाचल के विकास के लिए उनका रहा और हिमाचल आगे किस परकार से बढ़ना चाहिए विशेश तोर चे आर्थिकी उस वक्त बहुत कमजोर थी और ऐसे में बन संपदा हिमाचल परदेश के आर्थिकी को मजबूती दे सकती है ताकर दे सकती है इनका सनक्षन करना चाहिए आये का एक साधन बन सकता है और हिमाचल परदेश में गाओं के लोगों का पीष्ट का बोज उतारना ये हम सब का दाईतु है उसके लिए सड़क का निर्मान करना लेकिन प्रकृति को नुकसान किये भी ना ऐसी सारी सीजों को लेकरके उनने हिमाचल परदेश को आगे बढ़ाने का जो काम किया है उस योगदान को आज हम समर्ण करते हैं और उनके बताय हुए मार्ग पर हम आगे बढ़करके हिमाचल परदेश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे आज के इस अफसर पर उनको शिर्दानजली देते हुए, उनके योगदान को समरण करते हुए, मुझे सिर्फ इतना कहना है।